मोदी जी ने कहा कि ये रामयुग है और रामयुग में अगर उनकी माताएं, बहनें, जो बहनें बेटियां हैं वो बाहर बैठी हैं तो रामयुग तो नहीं, ये रावण युग कह सकते हैं इसको। जब मोदी जी अयोध्या में राम मंदिर बना के अगर बहनों को रोड पे बिठा सकते हैं तो हमारी मांगे भी जायज़ हैं। हमें सीता है, सीता से हमें झांसी की रानी बनने पे मजबूर नहीं करें। ये जो लड़के बैठे हैं ये आज युवा हैं, कल के महाराणा प्रताप बनने पे मजबूर नहीं करें हमें। और हमारी मांगे जायज़ हैं, नाजायज़ हो तो हम ये कह सकते हैं कि भाई आप धरना जो गलत दे, तरीके से दे रहे हैं यहाँ से उठ के जाएं। जब तक नियुक्ति नहीं देंगे हम आश्वासन नहीं लेंगे, नियुक्ति लेके ही यहाँ से जाएंगे। सर हमें नियुक्ति फरवरी में ही चाहिए, मार्च में भी नहीं, फरवरी में चाहिए। बाद में इलेक्शन के बाद में अगर ठंडे बस्ते में आज की भर्ती चली गई तो एक साल, दो साल, दस साल भी लग सकते हैं। आश्वासन नहीं, नियुक्ति चाहिए हमें। तो हम यहाँ से नियुक्ति लेके ही जाएंगे। जितने भी लोग बैठे, चाहे हमें आज से अनशन पे बैठे हैं तो रोज यहाँ ग्यारह नहीं, ग्यारह से बाईस, बाईस से तैंतीस, जितने लोग जुड़ेंगे सारे अनशन पे बैठ जाएंगे, लेकिन नियुक्ति लेके ही जाएंगे, बिना नियुक्ति के नहीं जाएंगे यहाँ से।
इस चीज़ की लेकिन विश्वास नहीं करा जा सकता। उम्मीद है, उम्मीद पे टिके हुए हैं। यहाँ पे धरना जब हमने शुरू किया था, जब हमने सिर्फ एक मांग को लेकर शुरू किया था कि हमारी नियुक्ति जारी हो, हम आश्वासन को लेके या किसी वार्ता को लेकर इंतजार ही नहीं कर रहे हैं। वार्ता या आश्वासन हमें नहीं चाहिए, हमें नियुक्ति चाहिए। हम, हमारी अगर वार्ता होगी तो भी उसमें हम सिर्फ एक ही मांग रखेंगे कि हमारा नियुक्ति पत्र जारी करो। जब तक नियुक्ति पत्र जारी नहीं होगा, जब तक हमारा ये यहाँ पे धरना स्थल पे हम टिके रहेंगे। मंत्री जी स्वयं अगर इस बात का अगर आगे से इनिशिएटिव ले रहे हैं, आगे से हमसे वार्ता कर रहे हैं, तो हम बिल्कुल उनकी बातों पर भी विश्वास करेंगे। परंतु ये है कि जो भी होगा वो लिखित होगा और जो भी होगा उसमें ये समय सीमा तय होनी चाहिए कि पंद्रह दिन में या बीस दिन में नियुक्ति मिले, आचार संहिता से पूर्व मिले। हमें ये नहीं चाहिए कि हमारा कैलेंडर बना के दे रहे हैं तो वो छः महीने के हिसाब से बना के दे रहे हैं, तीन महीने के हिसाब से या साल भर के हिसाब से बना के दे रहे हैं। तो हमारा ये है कि अगर हमारी वार्ता भी होती है तो हम, हम बिल्कुल सरकार की बात मानने को तैयार हैं, लेकिन उसमें समय सीमा एक तय रहे, पंद्रह बीस दिन से ऊपर अधिक समय ना लगे। ये ना कि चुनाव की, चुनाव की वजह से हमें चार छः महीना खींचा जाए। ये नहीं किया जा सकता क्योंकि अधिकारियों की कथनी और करनी में बहुत अंतर है। अधिकारियों के जो कहना था कि जनवरी में हम आपका प्रथम सप्ताह में कार्य चालू कर लेंगे, वो जब चालू नहीं हुआ तब हम यहाँ पे धरने पे आकर बैठे हैं। तो अधिकारियों की कथनी करनी में अंतर होता है। सेम इसी तरीके से सरकार है, सरकार को बने हुए आज पचास साठ दिन हो चुके हैं, सरकार ने कोई कार्य में गति नहीं लाई। अगले तीस से चालीस दिनों में लगभग आचार संहिता लग जाएगी। तो ऐसा हो सकता है कि ये हमें सिर्फ मतलब ये मान लो एक झूठा आश्वासन दिया जाए या हमें हमारे धरने को किसी भी तरीके से उनके द्वारा तोड़ा जाए कि ये तीस चालीस दिनों तक टल जाए, फिर इनको आचार संहिता का भय दिखाकर आचार संहिता में कार्य नहीं हो सकता ये बताकर फिर इनको जैसे भी है चुनाव के बाद।
फॉर्मेशन ये है, हमारे पास में व्यक्तिगत सूचना आई है कि भाई मुख्यमंत्री महोदय जल्दी आपसे मुलाकात करेंगे, लेकिन उन्होंने कल का दिन भी चुना था, लेकिन कल का दिन पूरा नहीं हुआ, तो हम उम्मीद करते हैं कि परसों के दिन हम लोगों को बुला लिया जाए।
वह व्यक्तिगत मुलाकात करना चाहते हैं, ऐसे हमारे पास डिपार्टमेंटल सूचना आई है। और जब तक हमारी मांगों का 100 परसेंट निस्तारण नहीं होगा और नियुक्ति देने का एक टाइम टेबल जो होता है उस तरीके का जारी नहीं होगा, तब तक ये धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। और आज तो हम लोगों ने अनशन पर लोगों को बिठा भी दिया है, इसलिए बिठाया है क्योंकि 18 तारीख से हम कंटिन्यू धरना दे रहे हैं, लेकिन उस धरने का परिणाम कुछ भी नहीं आया है। तो हमने सोचा कि हमारी गतिविधि को थोड़ा तेज किया जाए, तो हमने आज इन लोगों को अनशन पे बिठाया है। और सरकार से और इस डबल इंजन सरकार से हमारी तो यही मांग है कि गरीब, लाचार और जो ये संविदा कर्मी हैं इनकी मांगों को सुना जाए और समस्त आठ केडरों की जो भर्तियां हैं सभी लोगों को नियुक्ति दी।
भी एमएलए हैं सबको अवगत करा दिया। हमारे नवलगढ़ से जो विधायक है विक्रम जी जाखड़, उनको भी हमने अवगत करा दिया। सभी जितने भी हमारे भाई बहने जिनका सिलेक्शन हुआ है, उन्होंने सब मतलब ज्ञापन दे दिया, जितना प्रयास करना चाहा कर लिया। यहाँ पे जितने भी अपनी जो बहनें बैठी हैं, प्रेग्नेंट लेडीज़ भी दे सक, बहनें भी देख सकते हो, लेकिन इनके लिए कोई व्यवस्था नहीं है। इनके साथ कल रात को या कभी भी कोई अनहोनी हो जाए, उसके लिए इन इनको मतलब कोई सुध बुध नहीं है। और कहने का मतलब इन्होंने वादा किया था कि हम जैसे ही हमारी सरकार आएगी, फर्स्ट कैबिनेट में आपको ज्वाइनिंग दे देंगे। पिछली सरकार ने भी हमसे वादा किया था कि हम आचार संहिता से पहले आपको ज्वाइनिंग दे देंगे, लेकिन इन्होंने भी वादा किया, लेकिन सर हम हमको कोई आस नहीं, नहीं नज़र आ रही है। और हम जब तक जब तक हमारी सुनवाई नहीं होती और हमारे लिए कोई लिखित आदेश नहीं आ जाता, तब तक सर हम यहाँ से उठेंगे नहीं।
बच्चा आएगा फिर कैसे पालेंगे उसको? इतनी मेहनत करी है हमने, किस लिए करी है? इन इसके लिए तो करी है। नहीं हमें पढ़ लिख के हमें क्या करना? हम भी गाँव में रह लेते, खेती बाड़ी कर लेते, क्यों पढ़ते? माँ बाप ने हमें यहाँ तक पहुँचाया, उन्हें हमें थोड़ी कम फैसिलिटी दी, हमारा पैदा होगा तो हम उसको अच्छी देंगे, अच्छे से पढ़ा पाएँगे। हमने एन एम करी, हमारा बच्चा डॉक्टरी करेगा। तभी तो हम बैठे हुए हैं नियुक्ति के लिए। इतनी मेहनत करने के बाद भी कुछ ना मिले तो फिर क्या करें?
सभी आठ कैडर के जो साथी है और सारी बहनें हैं वो आठ दिन से यहाँ पर धर, धरने पर बैठी हुई है, पर सरकार की तरफ से कोई पुख्ता आश्वासन हमें नहीं मिल पा रहा है। और सरकार से हम सभी के माध्यम से, नेता जो भी इनके मंत्री है, विधायक है, सबके माध्यम से हमें इन्हें अवगत करा चुके हैं और इनको, इनका कोई सटीक हमें आश्वासन नहीं मिल रहा है। हम इनसे यही गुजारिश करते हैं कि हम युवाओं के साथ जिस प्रकार से हम युवाओं ने बीजेपी का सपोर्ट करके इन्हें बहुमत से बीजेपी की सरकार बनाई है, तो हम राम नाम के माध्यम से या फिर इनकी जो आस्था है उस आस्था के अनुसार हमने इनको बीजेपी में बहुमतों से विजय बनाया है और सोचा है कि जैसे ही ये सरकार आएगी तो हमें जल्दी से जल्दी नियुक्ति देगी। और कोरोना में हमारी बहनों ने और हम सबने मिलकर जी जान के साथ अपनी नौकरी करी है तो हम सरकार से यही गुजारिश करते हैं कि हमें जल्दी से जल्दी नियुक्ति दे और हमारे साथ न्याय हो।
बाईस के अंदर वैकेंसी निकाली थी आठ कैडर की, उनमें से सात कैडर की तो प्रोविजनल लिस्ट निकाल दी और एक फार्मासिस्ट की प्रोविजनल लिस्ट भी नहीं निकाली। सात कैडर की जो प्रोविजनल लिस्ट निकालने के बाद भी उनकी अंतिम चयन सूची और नियुक्ति नहीं दी गई और फार्मासिस्ट की प्रोविजनल लिस्ट भी नहीं निकाल कर और उनकी नियुक्ति नहीं दी जा रही। और नियुक्ति के लिए ही यहाँ पे सभी लड़के इकट्ठे हुए हैं कि सरकार अतिशीघ्र हम लोगों को लोकसभा चुनाव से पहले से पहले नियुक्ति देवे, ताकि हम ताकि ये लोग भी स्थायी नौकरी कर सकें। अगर सरकार आज हमारे धरने का आठवां दिन है, अभी तक सरकार की तरफ से किसी प्रकार का बुलावा आया नहीं है, ठीक है। और जब तक सरकार हम लोगों से वार्ता नहीं करती है या जब तक हमें नियुक्ति नहीं देती है, धरना प्रदर्शन ऐसे ही चलता रहेगा। आज से हम लोगों ने कर्मी अनशन शुरू किया है। यदि सरकार दो दिन के अंदर किसी प्रकार की सुनवाई नहीं करती है तो मैं दीपक छंगाणी यहाँ पर सबके सामने आमरण अनशन पर बैठूंगा जब तक सरकार सबको नियुक्ति नहीं देगी।
सर, क्योंकि पहले भी पिछले तीन साल से हमारी वैकेंसी ऐसी अटकी हुई है। अच्छा कभी आचार संहिता लग जाती है, कभी कुछ लग जाता है, कभी कुछ लग जाता है। तो अब हम किसी प्रकार का कोई आश्वासन नहीं चाहते और ये हम हम ये कहते हैं कि हमें कोई क्या धोखा देगा, हम सारे धोखे खा के बैठे हैं। तो हम किसी भी प्रकार के कोई आश्वासन पे भरोसा नहीं करेंगे। हम जब तक हमारी नियुक्ति का कैलेंडर जारी नहीं होता हम नहीं उठेंगे। हम सब फकीर होके आए और घर छोड़ के आए, हम यहीं बैठेंगे, अनशन भी करेंगे, भूख हड़ताल भी करेंगे। जो शांति का प्रतीक सफ़ेद कोट है, अगर अहिंसा पे उतर आएगा, हिंसा पे करनी उतर आएगी तो हम करेंगे, क्योंकि जब हम जो हम राम नाम के झंडे लिए हैं, अगर वो झंडे ले सकते हैं तो डंडे भी ले सकते हैं। अगर हम कार्य से बहिष्कार भी करेंगे, जो चिकित्सा कर्मी है वो भी बहिष्कार करेंगे। हमारे जो चिकित्सा कर्मी जो ज्वाइनिंग में लिए बैठे हैं उनका भी समर्थन हमें मिल रहा है कहीं ना कहीं। जो नेता नांगड़ों का कोई समर्थन नहीं है, बीजेपी के कोई लीडर का कोई समर्थन नहीं है, ना कोई आश्वासन है, अभी तक कोई बात नहीं हुई है, ना कोई वार्तालाप हुई है। तो उनसे हम उम्मीद है कि भजनलाल सरकार को होश आएगा और जरूर आएगा, और नहीं आएगा तो हम दिला देंगे। हमें, हमने उनको बनाया है, हमने उनको, हमने नहीं बनाया, हमने उनको बनाया, उन्होंने हमें नहीं बनाया। हमने पढ़ाई लिखाई की है, नियुक्ति हम अपने दम पे ले रहे हैं, किसी से भीख नहीं मांग रहे हैं, अपनी हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो उनको देनी ही पड़ेगी।
सर हमारा मामला ये है, हमारे कोई एक कैडर की लड़ाई नहीं है, आठों कैडर के संघर्षशील साथी है जो लगातार आठवें दिन यहाँ बैठे हैं, लगातार बैठे हैं इस सर्दी के अंदर तमाम राजस्थान भर से। जैसे यहाँ से गंगानगर 400 किलोमीटर है, उसके महिला अभ्यर्थी हमारे साथ यहाँ कर्मी अनशन पे बैठी है। जब तक खाली आश्वासन से कुछ नहीं होता, हमारे को लिखित आश्वासन टाइम के साथ चाहिए भी कितने दिन में करेंगे, लेकिन लिखित में चाहिए। वहाँ जाने से आश्वासन लेने से कुछ नहीं होता। यदि सरकार को आश्वासन देना है तो सरकार के जो चुनिंदा नुमाइंदे हैं वो यहाँ आए और जरा जो हमारे सारे संघर्षशील साथी हैं उनके सामने लिखित में टाइम के साथ आश्वासन दे तो हम यहाँ से जाएंगे, नहीं फिर हमारा एक भी साथी यहाँ से जाने के लिए तैयार नहीं है। और हमारे फार्मासिस्ट कैडर ने तो पहले आचार संहिता पहले से ही यहाँ धरना दिया था, लेकिन आचार संहिता लगने के बाद क्या है कि उन्होंने हमारे को यहाँ से उठा दिया गया आचार संहिता की पालना के अंदर। जैसे ही आचार संहिता खत्म हुई, सरकार नई सरकार आई, तो हमने वापस सारे साथियों के साथ मिलके, पहले अकेला कैडर था, अभी आठों कैडर एक साथ आके और यहाँ धरना स्थल पे बैठ के, ये धरना हमारा तब तक जारी रहेगा तब तक जब तक हमारी नियुक्ति सूची और ज्वाइनिंग लेटर हाथ में नहीं आ जाए।
राजस्थान नर्सेज पैरामेडिकल एवं फार्मेसी संघर्ष समिति के तत्वावधान में 18 तारीख से हम धरने पे बैठे हुए हैं और अभी तक हमारा राजस्थान सरकार से कोई ना मंत्री ना एमएलए एक पक्षी भी हमारे पास में उनकी तरफ से नहीं आया है, ना हमें कोई आश्वासन मिला है और ना मैं हमें कोई न्यूज़ मिली है और ना हमारे पास में अभी तक आया है। तो इसी संबंध में आज आठवें दिन, सात दिन हमको धरने में हो गए, इतनी कड़ाके की ठंड में कम से कम 500 लोग हमारे धरना स्थल पर सोते हैं, साथ में महिलाएं भी हैं, उनके साथ में बच्चे भी हैं छोटे-छोटे, वो भी रात को यहीं पर रहते हैं। तो उसी क्रम में आठवें दिन हमने जब राजस्थान सरकार नहीं सुन रही है तो हमारे संघर्षशील साथियों ने निर्णय लिया है कि हम कार्मिक अनशन पर बैठेंगे। तो आज हमारे बारह साथी हैं जो हमने कार्मिक अनशन पर बिठाए हैं। यदि राजस्थान सरकार फिर भी नहीं सुनती है तो कल से कल छब्बीस जनवरी के दिन, कल छब्बीस जनवरी के दिन तमाम हमारे संविध जितने भी हमारे संविदा नर्सेज हैं, चाहे वो फार्मासिस्ट हो, चाहे वो नर्सिंग ऑफिसर हो, चाहे वो एलटी हो, चाहे एएनएम हो, चाहे महिला स्वास्थ्यकर्ता हो, कल हम राजस्थान छब्बीस जनवरी के दिन जो झंडा रोहण करेंगे उस दिन पूरे राजस्थान में पीएससी सीएससी से लेकर जिला मुख्यालय से लेकर के पीएमओ से लेकर के हर जगह हम काली पट्टी बांधकर विरोध करेंगे। फिर भी यदि हमारी मांगें नहीं मानी जाती है तो हम सत्ताईस तारीख से हम दो घंटे के कार्य बहिष्कार पर जाएंगे, क्योंकि समय अभी लोकसभा चुनाव है, आचार संहिता है। पहले जैसे आचार संहिता में हमारी भर्ती फंसी थी उसी प्रकार से आचार संहिता में फंसाने का प्रयास किया जा रहा है और बाद में हम पता नहीं साल है दो साल हमें कितने साथी हैं जो अवरोध होने को है, यदि साल एक साल भी लग जाएगा तो इस भर्ती में बहुत बड़ा उनको नुकसान हो जाएगा। एक आंदोलनकारी नेताओं में और एक जननायक के रूप में जाने जाते हैं। आज हम कल भी हमने सुबह उनसे मुलाकात की, उन्होंने बोला था कि हम मंत्री साहब से बात करेंगे। आज मंत्री साहब से बात करके हमसे बोला, सुबह हमारी वार्ता हुई और वार्ता में बोला है कि आपको नियुक्ति मिलेगी लेकिन समय लगेगा। तो हमें समय नहीं चाहिए, क्योंकि समय अभी लोकसभा चुनाव है, आचार संहिता है। पहले जैसे आचार संहिता में हमारी भर्ती फंसी थी उसी प्रकार से आचार संहिता में फंसाने का प्रयास किया जा रहा है और बाद में हम पता नहीं साल है दो साल हमें कितने साथी हैं जो अवरोध होने को है, यदि साल एक साल भी लग जाएगा तो इस भर्ती में बहुत बड़ा उनको नुकसान हो जाएगा।